जानना चाहता हूँ कि लोग बात करते हैं ग्लोबल वार्मिंग की और काफ़ी ये विषय चर्चा में रहता है।
हम्म, हम्म,
जलवायु परिवर्तन की भी काफ़ी बातें होती हैं और तापमान भी प्रतिवर्ष बढ़ता जा रहा है और जैसे जलवायु पर, परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग दोनों के लिए चर्चाएँ होती हैं वो बढ़ती जा रही हैं और जैसे जलवायु परिवर्तन पे समय से सर्दी नहीं हो रही है, समय से गर्मी नहीं हो पाना है, जो इससे समस्याएँ हो रही हैं खेती के लिए।
हम्म,
और लोग कहते हैं कि रासायनिक खेती छोड़ के हमें प्राकृतिक खेती की तरफ़ जाना चाहिए। तो इसके लिए सर आप बताएँगे कि मतलब जलवायु परिवर्तन में प्राकृतिक खेती का कितना योगदान है इसके बारे में आप?
ठीक बात है। <clears throat> देखिए आपका जो प्रश्न है और ये बहुत वाजिब प्रश्न है और मैं अपनी अपनी बातों में इस बात की चर्चा ज़रूर करता हूँ कि वर्तमान में संकट तो है किसान के सामने
जी।
और खेती एक ऐसा विषय है जो सबके जीवन से जुड़ा हुआ है।
जी।
लोग व्यापार करते हैं, राजनीति करते हैं, नौकरी करते हैं, कुछ भी करें, लेकिन खेती के बिना किसी का जीवन संभव नहीं है। सुबह शाम उसको रोटी चाहिए, हर व्यक्ति को सुबह शाम दो वक्त की रोटी चाहिए और अच्छी रोटी चाहिए, स्वादिष्ट रोटी, ऐसी ऐसा भोजन जिससे उसका स्वास्थ्य मेंटेन रह सके।
जी। जी।
और दिन में 10 से 15 बार उसको पानी भी चाहिए।
जी।
और आप देखते होंगे श्वास लेने के लिए ऑक्सीजन, एक व्यक्ति दिन में इक्कीस हज़ार बार श्वास लेता है, तो श्वास के माध्यम से जो प्राणवायु जाती है यानी ऑक्सीजन, तो शुद्ध हवा भी चाहिए।
हम्म हम्म। हाँ। जी।
ये जो चीज़ें हैं ना, मानव जीवन की मूलभूत ज़रूरत है कि इक्कीस हज़ार बार श्वास लेने के लिए शुद्ध वायु मिले और जब प्यास लगे तो बेहतरीन पानी मिले जो कंटामिनेटेड रहित हो, मतलब उसमें कोई हैवी मेटल्स ना हो, और दो वक्त जो रोटी मिले तो वो स्वादिष्ट हो और उससे मेरा शरीर हष्ट पुष्ट रहे, मैं बीमार ना हूँ।
हम्म।
तो ये तो देश का 140 करोड़ जो आबादी उसकी ज़रूरत है।
जी जी।
और अभी खेती जो हमारे किसान करते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद 60 के दशक में हरित क्रांति में urea, DAP, potash, weedicide, insecticide, fungicide, mechanisation, इसको हम कहते हैं आधुनिक खेती कह लो या रासायनिक खेती कह लो। और पिछले 60 सालों में हमने ज़मीन की उर्वरता का दोहन, ज़मीन की मेड़ों पर, खेतिहर ज़मीन की मेड़ों पर खड़े हुए पेड़ों को का दोहन यानी पेड़ों को काटने का काम, ज़मीन के नीचे जो भूगर्भ जल था, नकदी फ़सलों के लालच में भूगर्भ जल को नीचे से निकाल करके सिंचाई करने का काम, और फिर जो फ़सल सुरक्षा रसायन है उनके माध्यम से बायोडाइवर्सिटी में जो नाना प्रकार के जो जीव जंतु उनको मारने का काम किया।
जी। जी।
जो शब्द आपका ग्लोबल वार्मिंग का है, विषय है ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन और उसके साथ प्राकृतिक खेती।
प्राकृतिक।
चैलेंज ये है कि तापमान बढ़ रहा है, जलवायु परिवर्तन अपनी जगह है कि जलवायु में परिवर्तन आ रहे हैं, असमय वर्षा होती है, समय से ठंड नहीं होती, समय से गर्मी नहीं होती, और फ़सलें चूँकि सब जलवायु के अकॉर्डिंग परमात्मा ने बनाई हैं।
जी।
तो प्राकृतिक खेती का जो विषय मैं एक ही चीज़ कहता हूँ, हाँ चाहे बार बार, कि ये जो पांच चीज़ें हैं ना, क्षितजल पावक गगन समीरा, पंच तत्व मिल बना शरीरा।
जी जी।
मनुष्य को खेती तो छोड़ो, पहले पहले इतनी चीज़ समझ में आ जाए कि बिना सूरज के, बिना आकाश के, बिना वायु के, बिना पानी के, बिना ज़मीन के ना हम पैदा हो सकते थे, ना मेरा जीवन चल सकता है। मतलब ये चीज़ें जो पांच तत्व हैं जड़ जगत, जड़ में जो क्षितिजल पावक गगन समीरा यानी धरती, पानी, हवा, आकाश और अग्नि, ये मेंटेन जब रहेंगे तो ना जलवायु परिवर्तन होगा, ना ग्लोबल वार्मिंग होगा। अब जैसे जब शब्द आता है जलवायु परिवर्तन, तो जल और वायु, जलवायु बना है जल और वायु से। जल माने जलाशय।
जी।
किसी गांव में पाँच परसेंट एरिया में सतही जल होना चाहिए, सरफेस वाटर यानी जलाशय, तालाब।
जी। जी।
अगर किसी गांव में 500 हेक्टेयर ज़मीन है तो 500 हेक्टेयर का मतलब 25 हेक्टेयर में जलाशय होने चाहिए।
जी।
जलाशय लोगों ने कब्जा कर लिया, घर बना लिए, उनको पाट दिया।
जी। जी।
अब वायु शब्द जो है वो पेड़ों से है, ऑक्सीजन का संबंध पेड़ों से है।
जी।
तो बुजुर्गों के द्वारा लगाए गए पेड़ों को भी इंसान खा गया, काट करके, बेच करके, जला करके, जो कुछ भी किया खा गया। तो जल और जलवायु बनती है जलाशय से और जंगल से।
जी।
ना तो जंगल है और ना जलाशय है।
और ऐसे में प्राकृतिक खेती का चैलेंज है कि कर लो प्राकृतिक खेती कैसे करोगे।
जी। जी।
तो प्राकृतिक खेती में हम कई बार तो मैंने एक दो ऐसी वीडियो बनाई हैं कि जैसे ही मैं आज इस पेड़ के नीचे खड़ा हूँ, देखिए कितने अच्छे अच्छे पेड़ हैं। और चार दिन पहले एक वीडियो मैंने यहीं की डाली थी कि इस दो एकड़ के फार्म पर 20 साल पहले किसी बुद्धिजीवी ने, किसी मनीषी ने पेड़ लगाए और आज इन पेड़ों की कीमत ढाई करोड़ रुपए हो गई दो हेक्टेयर में। और आप इससे ज़्यादा क्या कमा सकते हैं?
जी।
तो मैं जो कहना चाहता हूँ, अभी जो सिस्टम है और जो हमारे नीति निर्माता हैं, जैसे जो रासायनिक खेती करता है इस इलाके में, झांसी में, हम आज झांसी के चिरगांव में खड़े हैं। इस इलाके में बहुत सारे लोग खरीफ में धान बोते हैं और रबी में गेहूं बोते हैं। बारिश कम हुई तो खरीफ में जब जिन लोगों ने धान बोया था, एक हेक्टेयर,
एक एक।
एक हेक्टेयर धान बोने वाले किसान ने, एक हेक्टेयर धान बोने वाले किसान ने खरीफ में ढाई बोरी डीएपी खरीदी और पाँच बोरी यूरिया खरीदी खरीफ फसल में, और सब्सिडी पर खरीदी।
खरीफ फसल में।
फिर गेहूं बोया, अब गेहूं बो रहा है, ढाई बोरी यूरिया, पाँच बोरी यूरिया उसको फिर चाहिए।
जी। जी।
यानी एक हेक्टेयर का किसान पाँच बोरी डीएपी और दस बोरी यूरिया खरीदेगा। यूरिया पर दो हज़ार रुपया प्रति बैग की सब्सिडी है, यानी दस बोरी खरीदने पर बीस हज़ार की सब्सिडी मिल गई। और डीएपी पर भी करीब ढाई हज़ार रुपये की सब्सिडी है, सत्ताईस सौ की।
जी।
तो उसको जो है पंद्रह हज़ार की सब्सिडी डीएपी मिल गई। एक हेक्टेयर के किसान ने धान गेहूं बोने के लिए जमीन से भूगर्भ जल का दोहन किया,
जी आप सुन रहे हैं हाँ।
बेधड़क किया, मतलब जमीन के नीचे के पानी का दोहन किया और सरकार ने उसको पैंतीस हज़ार की सब्सिडी भी दी। अब जो आपका विषय था प्राकृतिक खेती, अब हम एक किसान से कहते हैं रासायनिक उर्वरक मत डालिए और गाय का गोबर, गाय का पेशाब और बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी लेके जीवामृत बनाइए। वो मेरी बात सुन लेता है, लेकिन
उसमें दोहन हुआ है ज़मीन का, जल का दोहन हुआ है। और सर प्राकृतिक खेती के बारे में बता रहे हैं कि उसमें सब्सिडी भी दी गई है, उसके बाद इन चीज़ों का दोहन भी हुआ है।
हाँ। दोहन यानी जो किसान प्रकृति के वैभव का दोहन करेगा उसको सरकार सब्सिडी देगी, और जो किसान प्रकृति के वैभव को बचाएगा उसको हम कुछ नहीं देंगे। ठीक है ना, ये डिफरेंस है। धरती को, प्रकृति के वैभव को बचाने वाले के लिए कोई पॉलिसी नहीं है, और प्रकृति का दोहन करने वालों के लिए पॉलिसी है सब्सिडी की।
अभी जो प्राकृतिक खेती में बाधा है वो सबसे बड़ी बाधा ये है। मैं कई बार अनुरोध कर चुका हूँ, अगर मेरा ये विचार कभी कोई बुद्धिजीवी ऊपर बैठा हुआ डिसीजन मेकर सुने तो मैं कहता हूँ, जैसे ये दो हेक्टेयर में पेड़ है, ये तो राजकीय प्रक्षेत्र है। अगर कोई किसान एक हेक्टेयर में और कोई प्लांटेशन करता है तो देखिए वो क्या दे रहा है राष्ट्र को। उसके खेत में जो सौ नीम के, महुआ के, शीशम के, जामुन के पेड़ खड़े हैं, तो ऑक्सीजन तो दे रहा है ना, फल वो खाएगा, लकड़ी जलाएगा, लेकिन ऑक्सीजन तो सबको मिल रही है ना। जबकि इसी एटमॉस्फेयर से जब कोई ऑक्सीजन भरता है सिलेंडर में तो वो सिलेंडर तो दस हज़ार का बिकता है, और जो ऑक्सीजन पैदा कर रहा है उसको क्या मिला? एक चीज़। दूसरी चीज़, हम पानी का दोहन कर रहा है जो किसान, उसको तो बोरिंग भी फ्री, बिजली का कनेक्शन भी फ्री, या सब्सिडी बिजली में दे दी गई, मतलब बिजली में सब्सिडी दे दी गई, आधा रेट कर दिया गया, यानी खूब पानी निकालो। और एक किसान तालाब बना करके वर्षा जल को रिचार्ज करता है। मान लो एक किसान ने जाल तालाब बनाया और उसने 20 लाख लीटर पानी उस तालाब में भरा, तो आज तो पानी 20 रुपए की बोतल बिक रही है, लेकिन जिसने 20 लाख लीटर रेन वाटर को हार्वेस्ट किया, अपने खेत में जमा किया, और जो ज़मीन के नीचे जाएगा, इस किसान को क्या मिलेगा? तो मैं आम आदमी से और पॉलिसी मेकर से हमेशा ये अनुरोध करता हूँ कि भाई, जो प्रकृति की व्यवस्था में हाथ बटाए, जो प्रकृति की व्यवस्था को ठीक करने का प्रयास करे, उसके लिए भी कुछ योजना होनी चाहिए। जब हम प्रकृति की व्यवस्था को ख़राब करने वाले को कुछ दे सकते हैं, तो प्रकृति की व्यवस्था को बनाने वाले के लिए कुछ क्यों नहीं दे सकते हैं? तो प्राकृतिक खेती कृषि में ये जो जलवायु परिवर्तन के खतरे हैं, ये तभी सॉल्व होंगे जब पाँच परसेंट एरिया में सरफेस वाटर होगा और बीस पच्चीस परसेंट एरिया में फॉरेस्ट लगाए जाएंगे। यानी खेत की मेड़ों पर अगर पेड़ लग जाएंगे तो भी बीस पच्चीस परसेंट एरिया कवर हो जाएगा। और पेड़ और पानी, अब दूसरी बात किसानों से करूंगा, चलो सरकार नहीं चेत रही, नीतियां आपको कुछ नहीं दे रही, तुमको बता दूं, तुमको कोई कुछ भी ना दे, लेकिन तुमको इनडायरेक्ट ईश्वर देता है, क्योंकि ये तो भगवान से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। और अगर हम पूजा पाठ पर ईश्वर पर यकीन रखते हैं तो यही ईश्वर है। ये प्रकृति को जो पंच महाभूत हैं, जैसे भूमि, भगवान का रूप है भूमि, गा से गगन, वा से वायु, आ से अग्नि यानी सूरज, और ना से नीर। अगर मैं वायु माने वृक्ष को लगाता हूँ, अगर मैं जलाशय बनाता हूँ, अगर मैं पानी का सदुपयोग करता हूँ, पानी को कम बर्बाद करता हूँ, सूर्य देवता को अर्घ चढ़ाता हूँ तो फिर भगवान की पूजा मैंने कर ली। अगर पेड़ काटा है, पानी का दोहन कर रहा हूँ, बायोडाइवर्सिटी को नष्ट कर रहा हूँ तो फिर कितना भी मैं क्यों धार्मिक अनुष्ठान क्यों ना कर लूँ, लेकिन भगवान हमसे खुश नहीं होगा। तो प्राकृतिक खेती का लबोलुबाब ये है।
जैसा कि सर आपने प्राकृतिक खेती के बारे में बताया और रासायनिक खेती के हमें नुकसान भी बताएँ। जैसा कि कुछ डॉक्टर्स कहते हैं, कुछ लोग भी कहते हैं, कुछ वैज्ञानिक भी कहते हैं कि जैसे जो रासायनिक खेती है होती है तो इसमें ऑल इंडिया मेडिकल कॉलेज के एक सर्वे रिपोर्ट भी आई थी, उसमें ये बताया गया था कि एक रासायनिक खेती कैंसर का कारण भी है क्या?
देखो सुनो,
इससे कैंसर के बीमारी मतलब कैंसर जैसी एक महामारी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, देखिए ठीक बात है। देखिए ये कीटनाशक शब्द है ना, कीटनाशक, फफूंदनाशक, खरपतवार नाशक, नाशक मतलब नाश करने वाले, माने जहर। जब हम ये जहर जमीन में डालेंगे तो मैंने क्या बताया कि पदार्थ कभी नष्ट नहीं होता। हमने ये जमीन में डाले, जमीन में पानी के साथ मिले, कुछ जमीन के नीचे लीच होके गए, जो कुएं में गए, जहाँ से हैंडपम्प लगा, हैंडपम्प से मैंने पानी खींचा तो पानी में आए। कुछ पौधे ने जड़ों के माध्यम से ले लिया तो पौधे के अंदर गए, तो फसलों का जो अवशेष था पशुओं ने खाया तो उनका दूध खराब हुआ, और उसका अनाज फल सब्जी खाया तो वो मेरे शरीर में गया तो मेरा स्वास्थ्य खराब हुआ। तो एक कैंसर नहीं, आज हर व्यक्ति जो रोता हुआ मायूस, अस्पतालों में जो भारी भरकम भीड़, असहाय लाचार मजबूर लोग जो पड़े हैं ना, उन सब के पीछे का कारण यही है, ये रासायनिक खेती।
हम्म। हम्म हम्म
तो रासायनिक खेती को तो छोड़ना है, हमारे मोदी जी ने कह दिया तीन साल पहले पंद्रह अगस्त को लाल किले की प्राचीर से कि मैं देश की अपनी धरती माता को अब बर्बाद नहीं होने दूंगा।
हम्म।
तो दो विकल्प हैं आम आदमी को, नीतियों को, सिस्टम को, आम आदमी को कि प्राकृतिक खेती की ओर तो लौटना लौटना पड़ेगा। दो ही विकल्प हैं, या तो कहो कि नहीं मैं जहर खा के सुसाइड करूंगा तो कर लो,
ऐसा लोग कहते हैं।
और नहीं तो प्राकृतिक खेती करो। इफ बट का कोई सवाल नहीं, किंतु परंतु का कालम अब खत्म। अब या तो मौत चुनो या प्राकृतिक खेती चुनो, अब वक्त नहीं है। ठीक है ना। नमस्कार।
नमस्ते।
क्या मिनट की हुई?
चौदह मिनट की।
चौदह मिनट की हो गई। चलो अब तुम कोई और दूसरा भी विषय ले सकते हो।